स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes. हम इतिहासकारों की कड़ी को लेकर आज एक नए इतिहासकार के साथ उपस्थित हुए हैं जो है काशी प्रसाद जायसवाल। सामान्यतः इन्हें K.P.Jaiswal के नाम से भी जाना जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आधुनिक इतिहास लेखकों में काशी प्रसाद जायसवाल का काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है। उन्होंने अपनी लेखनी से इतिहास की अलग तरह से व्याख्या की। काशी प्रसाद ने अपनी रचनाओं से भारतीय इतिहास को काफ़ी समृद्ध बनाया। इसी कारण उन्हें आधुनिक इतिहासकारों में विशिष्ट स्थान प्राप्त हुआ। अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करने के पश्चात उन्होंने वकालत की परीक्षा भी पास की। 1911 में वे कलकत्ता हाईकोर्ट के अधिवक्ता भी बने। उन दिनों भारत परतंत्र था, अतएव वे भी आंदोलन में सक्रिय हो गए थे। इसके पश्चात उन्होंने सक्रिय राजनीति त्याग कर प्राचीन भारतीय संस्कृति के अध्ययन में संलग्न हो गए। उन्होंने विविध विषयों पर ऐतिहासिक निबंध लिखे, अनेक ग्रंथों का संपादन किया, कई व्याख्यान मालाओं में भाग लिया और कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकों की रचना भी की। डॉक्टर जायसवाल संस्कृत भाषा के बहुत बड़े विद्वान थे। इतिहास तथा कानून दोनों विषयों का ज्ञान होने के कारण वे प्राचीन भारतीय इतिहास में वैज्ञानिक तथ्य अधिक ढूंढते रहते थे। उनका प्रमुख लक्ष्य भारतीय विद्या को शोध कार्य करना था। उनके कार्य करने की प्रवृत्ति केवल सैद्धांतिक न थी, उन्होंने कई रचनात्मक कार्य किए थे। सक्रिय राजनीति से पृथक होने के बाद 1914 में उन्होंने एक अशासकीय संगठन बिहार और उड़ीसा रिसर्च सोसाइटी भी स्थापित की। पटना संग्रहालय की स्थापना में भी इन्होंने अपनी प्रेरणा प्रदान की थी। वे संग्रहालय की प्रबंध समिति के अध्यक्ष एवं सदस्य रहे थे। डॉक्टर जायसवाल की कार्यक्षमता की प्रशंसा करते हुए लिखा गया है कि अकेले किसी एक व्यक्ति द्वारा इतिहास के विभिन्न क्षेत्रों में इतना कार्य नहीं किया गया जितना डॉक्टर जायसवाल ने दास्ता काल में किया था। डॉक्टर जायसवाल ने भारत की प्राचीन विद्या को देश विदेश में प्रसिद्धि दिलाने के उद्देश्य से उन्होंने 1915 में journal of the Bihar and Orissa research society नामक शोध पत्रिका का प्रकाशन और कई वर्षों तक उनका संपादन करते रहे। उनका पहला निबंध an introduction to Hindi Hindu policy 1913 में प्रकाशित हुई। उनके शोध पत्र का संग्रह 1924 में हिंदू पॉलिसी नामक ग्रंथ में प्रकाशित हुआ था।
उनके द्वारा रचित ग्रंथ हिस्ट्री ऑफ इंडिया राजनीतिक इतिहास के क्षेत्र में सर्वाधिक प्रसिद्ध एवं चर्चित रही। 1934 में उन्होंने इंपीरियल हिस्ट्री ऑफ इंडिया की रचना की। इसमें उन्होंने गुप्त एवं उत्तर गुप्तकालीन राजनीतिक तथा सांस्कृतिक इतिहास लिखा। उन्होंने new light on Hindu political science literature नामक निबंध द्वारा प्राचीन भारतीय राजनीति विज्ञान पर पर्याप्त प्रकाश डाला। डॉक्टर जायसवाल का इतिहास दर्शन, डॉक्टर जायसवाल हिस्टोग्राफी। डॉक्टर जायसवाल पर पाश्चात्य विद्वानों की वैज्ञानिक प्रवृत्ति का पूरा प्रभाव था और इसलिए वे प्राचीन भारतीय संस्कृति के विषय में प्रस्तुत विचारों को यथावत स्वीकार करने की अपेक्षा उनकी वैज्ञानिकता पर अधिक ध्यान दिया करते थे एवं घटनाओं के कारणों की खोज तथा नवीन तथ्यों को प्रकाश में लाने का प्रयास भी किया करते थे। डॉक्टर जायसवाल ने भारत में इतिहास लेखन परंपरा को अन्य पाश्चात्य देशों में सीखा गया व्यवहार नहीं माना था। उन्होंने प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में वर्णित देवी विधि को स्वीकार तो अवश्य किया था, किंतु नवीन तथ्यों की खोज करके उनका इस विधि से विश्लेषण भी किया था कि अंततः पाश्चात्य इतिहासकार भी यहाँ के संस्कृत ग्रंथों की ऐतिहासिकता के प्रति अपनी उदार भावना के साथ नतमस्तक हुए थे। इतिहास लेखन की प्रचलित परंपराओं को नवीन दृष्टि भी प्रदान की। उन्होंने अपनी कृतियों के इतिहास लेखन में आधुनिक भारतीय दृष्टिकोण के विकास हेतु महत्वपूर्ण प्रयास किए। अपने इतिहास लेखन में वे एक अधिवक्ता की पद्धति को स्वीकार कर चुके थे, जिसके अंतर्गत वे किसी समस्या को स्वयं प्रश्न रूप में उठाते और समाधान में सभी संभावित सशक्त एवं दुर्बल पक्षों की समीक्षा करके अपना उत्तर भी देते थे। अपने पक्ष के समर्थन में सभी साक्ष्यों का संतुलित उपयोग करते थे। स्मिथ के विचारों एवं मान्यताओं का उन्होंने साक्ष्यों के आधार पर खंडन प्रस्तुत किया और एक के विचारों की दूसरे से तुलना करते हुए अपने विचार व्यक्त किए। इतिहास लेखन में वे इसी तुलनात्मक विधि का सदैव उपयोग करते थे और इसी को वे वास्तविक ऐतिहासिक पद्धति भी कहते हैं। डॉक्टर जायसवाल की आत्मा संविधान और विधि के प्राचीनता की खोज न होकर भारतीय इतिहास और संस्कृत की जटिल समस्याओं की खोज में थी।
शुंगों के इतिहास के संबंध में उन्होंने अपने निबंध में महत्वपूर्ण सुझाव प्रस्तुत किए। कनिष्क द्वारा स्थापित शक संवत को उन्होंने स्वीकार किया और बैक्टीरिया के ग्रीक नरेशों के आक्रमण को उन्होंने नई दृष्टिकोण दिए। कालकाचार्य कथानक के आधार पर उन्होंने शक सातवाहन समस्या का समाधान प्रस्तुत किया। पाश्चात्य इतिहासकारों ने भारतीय इतिहास के जिस युग को अंधकार पूर्ण बतलाया है, उसे भ्रामक एवं कपोल काल्पित बतलाते हुए विभिन्न साक्ष्यों को प्रस्तुत कर अपने कथन की सत्यता को और सुदृढ़ बना देते हैं। अभिलेखों के अध्ययन और अनुसंधान की दृष्टि से खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख सर्वाधिक विवाद का विषय रहा है। डॉक्टर जायसवाल ने इसे अपने निबंधों के माध्यम से अच्छी प्रकार से सुलझाया है। साथ ही अशोक के अभिलेख, अशोक के राज्यारोहण की तिथि, ब्राह्मी लिपि की उत्पत्ति तथा भुवनेश्वर मंदिर के अभिलेखों का संपादन, अयोध्या के शुंग अभिलेख, समुद्रगुप्त का प्रयाग अभिलेख, मोहरों का अध्ययन एवं उनकी व्याख्या प्रस्तुत करने का कार्य तिथि क्रम के अनुसार करके डॉक्टर जायसवाल ने अपने इतिहास दर्शन को विशिष्ट बनाया है। अब इसका मूल्यांकन देखेंगे। डॉक्टर जायसवाल एक दश देशभक्त, स्वाभिमानी तथा स्वतंत्र प्रकृति के व्यक्ति थे। विदेशी दासता से वे अपने को पृथक रखते थे और इसी भावना से उन्होंने अपना इतिहास लेखन कार्य भी किया। संभवतः इसीलिए लोग उन्हें इतिहासकार मानते हैं। उन्होंने इतिहास की ना तो दार्शनिक परिभाषा दी है और ना ही इतिहास के प्रति कोई विमर्श प्रस्तुत किया है। फिर भी उनकी कृतियों में हिंदू विचार, दर्शन, धर्म शासन, प्रजातंत्र, गणराज्य, सामाजिक व्यवस्था आदि की श्रेष्ठता को चित्रित किया गया है। अपने 25 वर्षों के ऐतिहासिक अध्ययन के दौरान उन्होंने यह संपादित किया। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।